भारत में पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों में उनहत्तर प्रतिशत मौतों का कारण कुपोषण है। यूनिसेफ की बुधवार को जारी एक रिपोर्ट में यह जानकारी दी गई है। बच्चों के पोषण पर यूनिसेफ ने 20 साल पहले इस तरह की रिपोर्ट जारी की थी। अपनी report the state of the world's children 2019 में यूनिसेफ ने कहा कि इस आयु वर्ग में हर दूसरा बच्चा किसी न किसी रूप में कुपोषण से प्रभावित है। इसमें बच्चों का विकास बाधित होने के 35 प्रतिशत मामले, दुर्बलता के 17 प्रतिशत और वज़न अधिक होने के 2 प्रतिशत मामले हैं। केवल बयालीस प्रतिशत बच्चों 6 से 23 महीने की आयु वर्ग में इनको पर्याप्त अंतराल पर भोजन दिया जाता है और 21 प्रतिशत बच्चों को पर्याप्त रूप से विविध आहार मिलते हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि 6 से 8 महीने की आयु के केवल तिरपन प्रतिशत शिशुओं के लिए समय पर पूरक आहार देना शुरू किया जाता है। रिपोर्ट में भारतीय महिलाओं के स्वास्थ्य के बारे में कहा गया है कि हर दूसरी महिला में खून की कमी है। ये भी कहा गया है कि पाँच वर्ष से कम आयु के बच्चों में खून की कमी सबसे अधिक व्याप्त है। किशोर लड़कियों में ये किशोर लड़कों से दो गुनी है। भारतीय बच्चों के बीच उच्च रक्तचाप, किडनी रोग और मधुमेह जैसे वयस्क रोग भी देखे जा रहे हैं। रिपोर्ट में दिए गए आंकड़ों में कहा गया है कि पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चे सूक्ष्म पोषक तत्वों की कमी से प्रभावित हैं। पाँच वर्ष से कम आयु के हर पांचवें बच्चे में विटामिन ए की कमी है। हर तीसरे बच्चे में से एक को विटामिन बी ट्वेल्व की कमी है और हर पाँच में से दो बच्चे खून की कमी से ग्रस्त हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि पोषण अभियान या राष्ट्रीय पोषण मिशन में पूरे भारत में पोषण सुरक्षा संकेतों को बेहतर बनाने में एक प्रमुख भूमिका निभा रहा है। रक्तहीनता से लड़ने के लिए एनीमिया मुक्त भारत कार्यक्रम को कुपोषण को दूर करने के लिए दुनिया भर की सरकारों द्वारा लागू किए गए सबसे अच्छे कार्यक्रमों में से एक माना गया है। भारत के शहरों ने सेहत के लिए नुकसानदायक स्नैक्स खाने का माहौल बढ़ रहा है, जिससे बच्चों की भोजन की पसंद प्रभावित हो रही है और ये ग्रामीण क्षेत्रों में भी फैल रहा है। देश में भोजन की खपत के पैटर्न से पता चलता है कि बच्चों के आहार में बड़े पैमाने पर प्रोटीन व सूक्ष्म पोषक तत्व नहीं है और ये घर के बड़ों के भोजन की पसंद से प्रभावित हैं। दशकों में बढ़ती आमदनी के बावजूद प्रोटीन आधारित कैलोरी कम और अपरिवर्तित रहती है और फलों और सब्जियों की कैलोरी के हिस्से में गिरावट आई है। रिपोर्ट में यह भी कहा गया है कि वैश्विक स्तर पर प्रसंस्कृत खाद्य बिक्री का सतहत्तर प्रतिशत सिर्फ़ सौ बड़ी फर्मों द्वारा नियंत्रित किया जाता है। शहरी इलाकों में ढेरों गरीब बच्चे अस्वास्थ्यकर खाना खा रहे हैं। वैश्विक स्तर पर इस समस्या के बारे में इस रिपोर्ट में कहा गया है कि औसतन पाँच साल से कम उम्र के तीन बच्चों में से एक या 20 करोड़ बच्चे या तो कुपोषण का शिकार है।